नमस्ते दोस्तों, त्योहारों का सीज़न स्टार्ट हो गया है और आज हम बनाने जा रहे हैं एक sweet डिश Kalakand. अगर बताए हुए मेरे प्रॉपर टिप्स और ट्रिक्स के साथ बनाएँगे तो आपका Kalakand और इसका दाना बहुत ही परफेक्ट बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें मैंने डाला है हाफ कप वाटर और दो लीटर मिल्क। मिल्क हमने फुल क्रीम लेना है। ये मैंने इसमें दो लीटर मिल्क डाल दिया है और इसको आपको तेज आंच पे पकाना है कंटिन्यूसली चलाते हुए। हम तेज आंच पे पकाएंगे तभी हमारा कलर एकदम सफ़ेद बनेगा, नहीं तो इसका कलर डार्क हो जाएगा। तो इसलिए ये हमें तेज आंच पे ही पकाना है और लगातार चलाते रहना है। हलवाई वगैरह भी जब Kalakand बनाते हैं तो एकदम तेज आंच पे ही पकाते हैं, इससे हमारे दूध का कलर चेंज नहीं होता। तो हमें तेज आंच पे ही इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है। ये देखिए मैं इसको कंटिन्यूसली ऊपर से नीचे तक चलाए जा रही हूँ और मैंने इसको बिल्कुल भी छोड़ा नहीं है। आंच हमारी एकदम तेज होनी चाहिए। जब दूध हमारा बॉईल होके थ्री फोर्थ रह जाता है, अब हम इसमें डालेंगे थ्री फोर्थ कप शुगर। आप चाहो तो थोड़ी सी शुगर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, नहीं तो दो लीटर में थ्री फोर्थ कप इनफ है। और इसको हम लोग कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे जिससे हमारा कलर एकदम अच्छे से वाइट आएगा। अब हम इसको लगातार चलाते जाएंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम लेंगे हाफ कप वाटर और इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून सिट्रिक एसिड। आप चाहो तो इसमें नींबू का सत यूज़ कर सकते हो, लेमन यूज़ कर सकते हो, चाहो तो सिरका भी यूज़ कर सकते हो। अब ये देखिए हमारा आधा हो चुका है। जितना हम बॉईल कर रहे थे उससे हाफ क्वांटिटी में मिल्क रिड्यूस हो चुका है। साइड की जो मलाई होगी उसको भी हम हटा लेंगे। अब ये जो सिट्रिक एसिड का हमने वाटर बनाया था ये हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। जब इसको डालेंगे तब आपकी आंच धीमे होगी और आपने इसको वापस तेज आंच पे पका लेना है। अब ये देखिए ये अभी तक हमारा फटा नहीं है, मतलब इसका रेशो तैयार नहीं हुआ है। ये देखिए बिल्कुल अब अभी बहुत छोटे-छोटे दाने हैं, तो हम लोग थोड़ा-थोड़ा इसमें और डालेंगे। एक चीज़ आप स्पेशली ध्यान रखना कि जब आप डालेंगे तब आप आंच इसकी धीमी होनी चाहिए और उसके बाद आप इसको वापस तेज आंच पे पका लेंगे। अब इसको हम कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे और साइडों की मलाई को भी आप अच्छे से हटा लीजिए, नहीं तो क्या होगा कि सारी आपकी उसमें साइडों में ही चिपक जाएगी। ये देखिए मैं इसको कंटिन्यू स्टर कर रही हूँ। इसका दाना एकदम परफेक्टली रेडी है, ना बहुत बड़ा है ना छोटा। तेज आंच पे जब हम डालेंगे तो क्या होगा कि हमारा दूध फटेगा नहीं। अगर आपने इसको तेज आंच पे डाल दिया तो एक साइड में पनीर इकट्ठा हो जाएगा और एक साइड में वाटर इकट्ठा हो जाएगा। ये देखिए अब आपको दाना एकदम परफेक्टली दिख रहा होगा और इसको हम कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाते रहेंगे अराउंड दस से पंद्रह मिनट बाद। ये देखिए कितना परफेक्टली रेशियो हम लोगों का रेडी हो चुका है। ये देखिए तो इसको अब कंटिन्यूसली थोड़ा सा हम और चलाएंगे। और दूसरी साइड हम एक मैंने ट्रे ली है जिसको मैं घी से अच्छे से ग्रीस कर लेती हूँ। और ये देखिए हमारा एकदम परफेक्ट रेडी है, जैसा हमें texture चाहिए था इसका एकदम बिल्कुल वैसा ही। ये देखिए।
अब हम इसको एक ट्रे में डाल लेते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए मैंने सारा एक ट्रे में ट्रांसफ़र कर लिया है और ऊपर से मैं इसमें को गार्निशिंग कर रही हूँ पिस्ता, बादाम और रोज़ पेटल से। ये देखिए बहुत ही यम्मी और टेस्टी लग रहा है देखने में। अब आप अपने अकॉर्डिंग इसके स्लाइस काट लीजिए। देखिए कितना परफेक्ट बना है हमारा Kalakand. इंजॉय।